पूरा डीटेल में समझाओंगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आपने किसी भी highway या फिर expressway में जहां पर भी structure start होता है या फिर end होता है उसके approach portion में reinforce soil wall का construction देखा होगा तो इस RS wall का construction किस तरह से step by step किया जाता है उसको इस detail वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे step first जहाँ पर हमें RS wall का construction करना है उस soil का safe bearing capacity निकाला जाता है soil का safe bearing capacity according to load यहाँ पर calculate किया जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 to 2 meter का soil replacement किया गया है to achieve the soil safe bearing capacity उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ पर fascia panel आना है वहाँ पर leveling page का PCC किया जा रहा है आप इस drawing से idea लगा पाएंगे कहाँ पर leveling period होता है उसके बाद में किस तरह से fascia panel को लगाया जाता है इस drawing में आप देख सकते हैं reinforcement fill कहाँ पर आ रहा है retain fill कहाँ पर आ रहा है इसे आप video में आगे चल कर समझ पाएंगे जहाँ पर leveling pad का PCC हो चुका है वहाँ पर आप देख सकते हैं layout कर लिया गया है और fascia panel का placing कर दिया गया है आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से point marking किया गया है और fascia panel का erection किया जा रहा है इन panel की minimum width 180 mm होती है यहाँ पर आप देख सकते हैं different type और different standard के panel का use किया जाता है कौन से portion में कौन सा panel का placing किया जाएगा वो आपको drawing में सारा detail दिया होता है आप यहाँ पर drawing भी देख सकते हैं यहाँ पर किस तरह से सभी panel का different size and shape होता है उसको यहाँ पर उसके according ही fix किया जाता है अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं different spacing पर galvanized iron का hook दिया गया है यह 12 mm का steel bar है पर इसे galvanized coating किया गया है ताकि यह corrosion या फिर कोई भी rust इस पर collect ना हो एक fascia panel से दूसरे fascia panel का erection hydra के through किया जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं इसे किस तरह से hydra के through यहाँ पर fix किया जाता है एक fascia panel से दूसरे fascia panel में 20 mm का gap रखा जाता है जिसे आप देख सकते हैं यहाँ पर EPDM pad के through maintain किया जाता है EPDM pad का का काम traffic के vertical load को soil में transfer करना होता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर 3 EPDM pad को लगाया गया है उसके बाद erection के through दूसरे panel को इसके उपर fix किया जाता है यहाँ पर किसी भी panel के fix हो जाने के बाद उसका dimension चेक किया जाता है fascia panel के बीच का spacing maintain हो जाने के बाद इसे यहाँ पर stable करने के लिए edge clamp से stable किया जा रहा है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसे किस तरह से यहाँ पर edge clamp के through fix कर दिया जाता है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं fascia panel या फिर R.E.Panel का erection किस तरह से step by step किया जाता है R.E.Panel के inner side में 600 mm तक drainage media जिसे filter media भी कहा जाता है उसका lane किया जाता है और उसके साथ में geotextile का use किया जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से well graded aggregate का use किया जाता है drainage layer के लिए next step होता है paraweb fixing इसे ही reinforced material कहा जाता है soil reinforced यही reinforced material R.E.Panel को hold करके रखता है इसका use different strength के according किया जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं 50, 100, 75 different type के kilo newton में strength को provide किया गया है ओवड़स को जामोची आप any झाहँ ए् सकते हैं यहाँ झाज कारी कर देख सकते हैं 26 तरह 12 दो सकते हैं तरह 27 वर्णकिक प्र विल्ग पर दिती हैं झालऑ Sarया है आप पक्रमरा इसकी वहाँ 20 प्यों यह4 जूर थार कोचिछस की। झाल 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 पैरावेब के साथ connect करने के लिए toggle bar का use किया जाता है आप यहां पर देख सकते हैं 25mm to 32mm के steel bar का use किया जाता है पैनल को पैरावेब के साथ connect करने के लिए इस portion में आप देख सकते हैं toggle bar लगाया गया है जहाँ पर भी एक पेरावेब का end होता है और दूसरा पेरावेब स्टार्ट करना होता है वहाँ पर 2 मीटर का overlap दिया जाता है और उसे S-Clem के थूरू connect किया जाता है पेरावेब fixing हो जाने के बाद इस पर soil का dumping किया जाता है और 200 mm का compacted thickness का layer बनाया जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं NDG के थूरू nuclear density gauge के थूरू compacted layer का density चेक किया जा रहा है और compacted layer का density 95% से अबाव होना चाहिए यहाँ पर आरी वाल के fixing में plump का ध्यान रखा जाता है आरी वाल का panel हर 1 मीटर पर 15-20 mm अंदर की तरफ soil के अंदर की तरफ lean होता है ताकि यहाँ पर roller द्वारा vibration होने पर या फिर traffic movement होने पर यह automatically panel थोड़ा बाहर की तरफ आ जाता है इसे इसलिए 15-20 mm अंदर की तरफ lean रखा जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका plump किस तरफ से चेक किया जा रहा है और यह किस तरफ से अंदर की तरफ जुका हुआ है यहाँ पर आरी पैनल का construction complete हो जाने के बाद इसके उपर coping beam किया जाता है और coping beam के उपर friction slab के साथ crash barrier किया जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं इस portion में friction slab के साथ crash barrier का construction किया जा रहा है जैसे soil को retain करने के लिए आरी पैनल का यूज करके reinforcement wall का construction किया जाता है उसी तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं आरी block का use भी किया जाता है retaining wall के construction में आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से आरी block का use किया गया है उसके उपर भी coping करने के बाद में friction slab का casting करते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं Friction Slap का कास्टिंग किया जा रहा है और Crash Barrier का Construction कर दिया जाएगा अगर आप R.E.Blog पर भी वीडियो देखना चाते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं मैं इसी तरह से आपके लिए R.E.Blog पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा I hope आपको वीडियो इंफोर्मेटिव लगी होगी अगर वीडियो इंफोर्मेटिव लगी है तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको ऐसे ही लेटेस कंस्रेक्शन रिलेटेड वीडियो मिलती रहे थैंक यू सू मच पर वाचिंग दे वीडियो झाली के साथ लेडियो